बॉलिवुट के सबसे पॉपुलर जोडी एश्वरय राय बच्चन और अभिशेक बच्चन इन दिनों अपने तलाग की अफ़ाहों की चलते सुर्खियों में हैं वैसे तो हमेशा से दोनों मीडिया के आगे एक दूसरे पर प्यार बरसाते नजर आते थे लेकिन अब कहानी बदलती नजर आ रही है जहां दोनों की शादी में सास बहू और साजिश का तड़का आए दिन लगता रहता है अभी बीते दिनों अनन्त और आदिका की शादी में अभिशेक और एश्वरया दोनों अलग अलग पहुंचे जिसके बाद दोनों के तलाग की अफवाहें फिर से उठने लगी लेकिन अब एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जिससे सारी कहानी साफ नजर आने लगी है क्या है इस तस्वीर का सथ चलिए विचसिट में जानते हैं दरसल दोस्तों तलाग के रूमर्स के बीच अभिशेक बच्चन और एश्वरया की एक दूसरी के साथ खुशी से पोस्ट देते हुए एक नई फोटो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है जिसे इंस्टरग्राम पेच पर शेयर किया गया है तस्वीर में अश्वरया ओफ शोल्डर ब्लैक बॉडी हगिंग ड्रेस में बेहत खुब सूरत लग रही है जिसे उन्होंने ब्लैक पैंट्स के साथ पेयर किया है वहीं अभिशेक बच्चन वाइट टीशेट और ब्लू पैंट में हैंसम लग रहे है लेकिन क्या आपने एक चीज नूटीस की कि दोनों अभी से ज्यादा यंग लग रहे है वो इसलिए कि ये पिक्चर 2021 की है जहां एक इंटरव्यू की दोरान एश ने कहा था कि डायवार्स वो क्या होता है आपको बता दे उस साल भी दोनों के डायवार्स की खूब बाते हो रही थी इस पर दोनों ने फुल स्टॉप लगाते हुए ये स्टेटमेंट दिया था लेकिन अब एश वर्या ना सिर्व बच्चन फैमली के साथ स्पॉट होना छोड़ चुकी है बलकि वो अपने हस्बेंट के साथ भी कम ही दिखाई देती है अब शेक अपनी पूरी फैमली के साथ तो वहीं अश वर्या अपनी बेटी अराध्या के साथ जहां दोनों के डायवार्स के रूमर्स बढ़ते ही जा रही है लेकिन हैरानी की बात है कि दोनों इस पर कुछ भी कहने को तयार नहीं है पहले अभिशेक का अपनी इंगेजमेंट रिंग उतारना फिर अश्वर्या का अपना बढ़ दे अपनी ममा के घर सेलिब्रेट करना और अब अमबानी की शादी में पावर कपल का एक दूसरी की बिना शादी अटेंट करना वेल कुछ का कहना है कि अनन्द की शादी में अश्वर्य और विशेक एक दूसरे से अंदर मिल गए थे लेकिन फोटो सामने आई तो उसमें कहानी कुछ और ही थी दोनों ही अपने पास पेठे गैस से बात करते नजर आ रही है लेकिन एक दूसरे से नहीं वेल बच्चन फैमली में कुछ तो पक रहा है लेकिन क्या इसकी अभी कोई इंफोर्मेशन नहीं है पर दोनों की ये 2021 वाली फोटो काफी वाइरल हो रही है तो दोस्तों आपको क्या लगता है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं